Hello everyone, welcome to Profound Education. आज के इस वीडियो में हम अपना प्रोग्रेस टू का लास्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। सो, ये जो चैप्टर है Differential Calculus का चैप्टर है और limits के टॉपिक हमने अभी तक कंप्लीट कर लिए थे और डेरिवेटिव्स को कैसे आपने सॉल्व करना है उसी के क्वेश्चंस अभी तक हम करते आए हैं। सो, ये लास्ट क्वेश्चन है डेरिवेटिव्स के लिए। ये प्रोग्रेस टू का क्वेश्चन है number third. Using the limit, इस लिमिट का यूज करके आपको प्रूव करके दिखाना है कि अगर मैं a की पावर x को डिफ्रेंशिएट करूंगी तो मुझे a की पावर x log a मिलेगा। ये चीज तो हमें क्लियरली पता है क्योंकि हमने फॉर्मूला देखा था जो एक्सपोनेंशियल का फॉर्मूला होता है कि a की पावर x के लिए डेरिवेटिव हमें क्या मिलता है, a की power x log a, where a greater than zero and a is not equal to zero। कि इसमें हमने एक और चीज देखी थी कि a कभी भी जीरो नहीं हो सकता, सॉरी वन नहीं हो सकता और उसकी वैल्यू हमेशा जीरो से ग्रेटर होगी। तो टू थ्री फोर कोई भी वैल्यू उसमें हो सकती है एक ही जगह पर, लेकिन जीरो नहीं हो सकती और वन नहीं हो सकता। तो ये कंडीशन हमने फुल, हमें पता है ये कंडीशन होती है इस फॉर्मूला के लिए जो हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था, और हमें ये भी पता है कि इसको डिफ्रेंशिएट करके हमें ये मिलता है। लेकिन इस क्वेश्चन को आपने प्रूफ करके दिखाना है इस लिमिट का यूज करके। अब ये लिमिट क्या कहती है? लिमिट कहती है कि x tends to zero है, आपको x approach करेगा जीरो तक के लिए और फंक्शन गिवन है a की power x minus one by x, वो इक्वल हो जाएगा सॉल्व करके एल एन ए। तो एल एन ए हमें लिमिट मिला जो कि x approaches to zero put करके इसके अंदर सॉल्व किया तो हमें एल एन ए वैल्यू मिल गई। इसी लिमिट का हमें यूज करना है। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो यहाँ आप देखेंगे तो हमें डिफ्रेंशिएट मतलब इसको प्रूफ करना है, प्रूव इसको करना है लेकिन इसका यूज करना है। तो प्रूव करने के लिए सबसे पहले limits के थ्रू प्रूव करना है। तो हमें limits के लिए डेफिनेशन वाला डेरिवेटिव्स का एक फॉर्मूला पता है जिसकी हेल्प से हम इसे प्रूव करने वाले हैं। वो डेफिनेशन क्या कहती है कि किसी भी फंक्शन के लिए डेरिवेटिव फाइंड आउट हो सकता है इसकी हेल्प से। अब वो फंक्शन, यही डेफिनेशन है हमारी डेरिवेटिव्स की कि एफ डैश एक्स इक्वल होता है limit x tends to zero f x plus delta x minus f x by delta x, और जो गिवन फंक्शन होगा उसकी, उसको हम यहाँ पर रिप्लेस कर लेंगे और उसकी जगह पर x प्लस डेल्टा एक्स हम यहाँ पुट कर लेते हैं। तो जो डिफ्रेंशिएट करके प्रूफ करके दिखाना है वो फंक्शन क्या है, a की पावर x। तो फंक्शन यहाँ पर अभी है a की पावर x, इसी को ही डिफ्रेंशिएट हमें करना है। अब चाहे मैं यहाँ पर f डैश एक्स के अंदर x की जगह पर a की पावर x लिखूं या इसको इस तरीके से लिख लूं। अभी तो ये जनरल फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखा है। तो अगर आप f डैश की फॉर्म में इसको लिखना चाहते हैं तो आप क्या लिखेंगे, f डैश ब्रैकेट में a की पावर x, मतलब फंक्शन क्या है उसके इसमें a की पावर x। लेकिन अभी तो ये एक जनरल फॉर्मूला है, तो हम ये चीज जस्ट हमने लिखी है कि हमें इस रूल के अकॉर्डिंग इसको फाइंड आउट करना है। सो स्टार्ट करते हैं। अब आप कहेंगे कि रूल के अकॉर्डिंग हम क्यों फाइंड आउट कर रहे हैं, क्योंकि लिमिट तो हमें बोला नहीं है कि डेफिनेशन की हेल्प से हमें फॉर्मूला फाइंड आउट करना है, नहीं, लेकिन हमें इसने ये कहा है कि यूजिंग द लिमिट, मतलब लिमिट का यूज करना है। और डेरिवेटिव्स में लिमिट के लिए हमारे पास फॉर्मूला यही होता है जिसकी हेल्प से हम इसको सॉल्व करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। अब ए एक्स की मतलब ये फंक्शन है तो रिप्लेस कर लेंगे पूरे फंक्शन को ए की power x plus delta x minus a की power x by delta x। तो limit x tends to zero, यहाँ पर ए की power x plus delta x है माइनस ए की पावर x है, तो इन दोनों में से, इन दोनों टर्म्स में से मैं ए की पावर x कॉमन ले सकती हूँ। तो कॉमन कैसे ले सकते हैं, ये दोनों पावर्स ऐड हो रही हैं तो बेस से मतलब पावर्स ऐड हो रही हैं तो बेस अलग अलग करके पावर्स को लिख लेंगे स्प्लिट करके। तो ए की पावर x डॉट ए की पावर डेल्टा x यहाँ लिखा जा सकता है, तो इसलिए मैंने ए की पावर x कॉमन कर लिया, तो ये हो गया ए की पावर x, इससे कॉमन किया तो हमें मिला ए की पावर डेल्टा x यहाँ पर और यहाँ पर माइनस का वन। अब अगर आप देखेंगे तो इन दोनों को मैंने स्प्लिट कर दिया है और हमारे पास गिवन है कि limit x tends to zero की जगह पर और ये जो फंक्शन है इसकी जगह पर मैं एल एन ए लिख सकती हूँ। तो इस, इसी तरह इस फंक-, इस लिमिट को मैंने इस फंक्शन के लिए यहाँ पर साथ में अटैच किया ताकि इन पूरे फंक्शन की जगह पर मैं लॉग ए लिख सकूं। तो लॉग ए से रिप्लेस हो जाएगा ये function. So we get d a की power x by d x is equals to a x, a की power x dot L N a by using the given limit. तो गिवन लिमिट का यूज करके हमने ऐसे इसको प्रूफ करके दिखा दिया। इसके बाद मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आपको दिए हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए एक टास्क रहेगा मेरी तरफ से। इसमें आपको क्या करना है, अभी तक में जितने भी हमने डेरिवेटिव्स के रूल्स देखे तो उन पर बेस्ड ये क्वेश्चंस रहेंगे। अब इन क्वेश्चंस को करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अब जो आने वाला टॉपिक है वो चेन रूल का टॉपिक है और चेन रूल के टॉपिक में आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियरली अच्छे से समझ में आना बहुत ज़रूरी है। और जब तक आपको प्रैक्टिस नहीं होगी क्वेश्चंस की करने की तो आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट भी नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान रहे, इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें और अगर आपको कोई भी डाउट है तो टेलीग्राम ग्रुप में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं अपना डाउट डिस्कस करने के लिए। इन क्वेश्चंस को करने के बाद आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने ये क्वेश्चंस कर लिए हैं।
आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.